देखिए बच्चों, हम लोग हमारा जो ग्रेविटेशन वाला चैप्टर पढ़ रहे हैं, इस चैप्टर में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ ली हैं। अब इस चैप्टर के हम लोग आज इसका लास्ट पार्ट पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे हमारे उपग्रह और भू उपग्रह के बारे में। फिर हम पढ़ेंगे दीर्घकालीन उपग्रह क्या होते हैं, तुल्य उपग्रह क्या होते हैं, और एक छोटा सा टॉपिक हम और पढ़ने वाले हैं भारहीनता यानी कि वेटलेस कंडीशन के बारे में। तो आप लोग हेडिंग लगा लीजिए, उपग्रह एवं भू उपग्रह। अब देखो उपग्रह होते क्या है, आपको अच्छे से पता है, जो ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाता है, तो ग्रह के चारों ओर परिक्रमण करने वाले जो भी आकाशीय पिंड होते हैं उन्हें ही हम उपग्रह कहते हैं। कहते हैं नहीं कहते हैं? सैटेलाइट। अब आपको अच्छे से पता है कि जो सैटेलाइट होता है वो दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक और कृत्रिम। अगर हम प्राकृतिक की बात करें, नेचुरल सैटेलाइट की बात करें, तो वो कौन सा है? चंद्रमा। चंद्रमा जो होता है वो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है, तो चंद्रमा पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है। और बाकी अगर हम कृत्रिम की बात करें तो कृत्रिम आपको पता है कि वो होते हैं जो मानव ने बनाए, यानी कि मानव निर्मित जो उपग्रह होते हैं उन्हें हम कृत्रिम उपग्रह कहते हैं। जैसे जी सैट, इनसैट, बहुत सारे कृत्रिम उपग्रह हैं जो आप लोग जानते हो, जानते हो ना। चलिए अब हम इनकी बात नहीं करते, लिख लेना यहाँ पे दो तरह के होते हैं, प्राकृतिक और कृत्रिम। प्राकृतिक में आ गया चंद्रमा, कृत्रिम में आ गया इनसैट, जी सैट वगैरह ये सब। अब देखो हम लोग क्या निकालना चाह रहे हैं कि हमारा जो ये उपग्रह है ना, हम इसका कक्षीय वेग कितना होगा हम वो निकालेंगे, इसका परिक्रमण काल कितना होगा हम वो फाइंड आउट करेंगे, इसकी ऊर्जा कितनी होगी हम वो फाइंड आउट करेंगे। यानी कि उपग्रह के बारे में हम लोग ये सब चीज़ें फाइंड आउट करने वाले हैं। तो इसके छोटे छोटे से डेरिवेशंस है, बहुत ही आसान से डेरिवेशन है जो आप इजीली कर सकते हैं। तो हम मान लेते हैं कि हमारा कोई एक एम द्रव्यमान का उपग्रह है, जैसे मान लो ये मेरी पृथ्वी है, ये मेरी पृथ्वी है जिसका द्रव्यमान मैंने ले लिया कैपिटल एम, और इस पृथ्वी के चारों ओर वो एक उपग्रह है जिसका द्रव्यमान है स्मॉल एम, जो चक्कर लगा रहा है। अब देखो आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ में मैंने मान लिया कि इस पृथ्वी के सेंटर से इसकी जो दूरी है वो आर है, कितनी है? स्मॉल आर है। पृथ्वी की रेडियस कितनी है? कैपिटल आर। यानी कि पृथ्वी की सतह से अगर मैं इस एम की दूरी मानूं तो मैंने मान ली एच। पृथ्वी की सतह से कितनी ऊंचाई पर है ये एम? ये एम पृथ्वी की सतह से एच ऊंचाई पर है, या पृथ्वी के केंद्र से कितनी दूरी पर है? स्मॉल are. और अगर मैं इस, इस आर को अगर मैं कैपिटल आर और एच के फॉर्म में लिखूं तो बताओ ये नहीं आएगा? आर प्लस एच आएगा नहीं आएगा? चलिए तो इतना आपको समझ में आ गया। इसका डायग्राम आप बनाना चाहो तो इस तरह से बना सकते हो। अब मैंने मान लिया कि इसका कक्षीय वेग, इसकी वेलोसिटी कितनी है, मैंने मान ली v, कि इसका इसकी वेलोसिटी कितनी है v, और मुझे इस v को ही कैलकुलेट करना है। अब आपको अच्छे से पता है कि वृत्तीय पथ में अगर कोई चीज घूम रही है, it means उसके ऊपर अभिकेंद्रीय बल जो लग रहा है वो उस पर लगने वाले और बलों से बैलेंस होना चाहिए, तभी तो हमारी जो चीज है वो वृत्तीय पथ पर घूमेगी। ये चीज हम बहुत अच्छे से हमारे लास्ट के चैप्टर्स में पढ़ के आ चुके हैं, पढ़ा है ना हमने। तो वृत्तीय गति के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल, बताओ इसको यहाँ पर अभिकेंद्रीय बल को बैलेंस कौन करेगा? गुरुत्वाकर्षण बल, वही तो करेगा भाई। पृथ्वी के पास तो गुरुत्वाकर्षण बल है, वही इसको बैलेंस करेगा। तो बस आप इनको बैलेंस कर दीजिए।
अभिकेंद्रीय बल होता है M V square upon R, गुरुत्वाकर्षण बल होता है G M M upon R square. हमेशा आर मैंने बताया था इन दोनों के बीच की दूरी होती है, तो इन दोनों के बीच की दूरी को स्मॉल are के फॉर्म में लिखोगे तो स्मॉल are, अगर आप लोग कैपिटल आर और एच के फॉर्म में लिखना चाह रहे हो तो इतना हम लिखेंगे भी आगे, तो यहाँ आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो बस यहाँ से एम से एम कट गया, वी की वैल्यू कितनी आ गई, वी स्क्वायर आ गया G capital M upon R square. तो वी कितना आ गया, under root G M upon small R, ये आ गया इसका कक्षीय वेग। अब अगर मैं आर की वैल्यू रख दूं कैपिटल आर प्लस एच, तो वी की वैल्यू आ गई इतनी। ओके बच्चों, तो ये आ गया वी का फॉर्मूला। अब देखो इसी वी के फॉर्मूले को अगर मैं गुरुत्वीय त्वरण के फॉर्म में निकालूं तो ये तो गुरुत्वाकर्षण नियतांक के फॉर्म में है ना, कैपिटल जी, और अगर मैं इसको गुरुत्वीय त्वरण में चेंज करूँ तो, तो आपको कैपिटल जी और स्मॉल जी में भी अच्छे से रिलेशन पता है। स्मॉल जी होता है capital G M upon R square होता है ना, तो बस यहाँ पर निकाल लो। तो यहाँ से जब आप वैल्यू पुट करोगे तो वी की वैल्यू आ जाएगी जी की फॉर्म में इतनी, R under root G upon R plus H. Okay, तो ये आपको दोनों ही फॉर्मूले ध्यान रखना है, कन्वर्ट करना आपको आना चाहिए। चलिए, तो ये आ गया कि मेरा कक्षीय वेग, यानी कि मेरा जो उपग्रह है जो हमारी पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है उसका कक्षीय वेग इतना होता है। ये तो है स्मॉल जी की फॉर्म में, ये है कैपिटल जी की फॉर्म में और ये है आर की फॉर्म में। चलिए, तो स्पष्ट है कक्षीय वेग उपग्रह के द्रव्यमान के ऊपर निर्भर नहीं कर रहा। बताओ इन तीनों ही फॉर्मूलों में कोई सा भी ले लो, ये ले लो चाहे ये ले लो चाहे ये ले लो, तीनों ही फॉर्मूलों में उपग्रह का द्रव्यमान एम आ रहा है नहीं ना, यानी कि उपग्रह का जो द्रव्यमान कितना भी हो कक्षीय वेग इनका इतना ही रहता है। यह केवल पृथ्वी तल से ऊंचाई पर निर्भर करता है। तो ये किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, एच के ऊपर, यानी कि वो पृथ्वी की सतह से कितनी ऊंचाई पर है उसके ऊपर ये डिपेंड कर रहा है, लेकिन उसका द्रव्यमान कितना है उसको इस चीज से कोई लेना देना नहीं है। तो ये है मेरा कक्षीय वेग। अब बात करते हैं परिक्रमण काल की। अगर आपको वेग पता है तो परिक्रमण काल निकालना तो बहुत आसान है। टी का फॉर्मूला होता है two pi R upon V, बस वी की वैल्यू पुट कर दो। वी कितना है, under root G M upon small R, मैंने स्मॉल are के फॉर्म में लिख ली, तो ये आ गया टी। अगर आप इस स्मॉल are की जगह आर प्लस एच लिखोगे तो ये टी का दूसरा फॉर्मूला आप करेंगे, ये आपके लिए है, इसके बीच के स्टेप आप लोगों के लिए होमवर्क है, आप लोगों को ये करना है, कुछ भी नहीं है। इस आर की जगह पुट कर देना क्या, वही जो अभी अभी किया है आर प्लस एच, तो आप यहाँ तक पहुंच जाएंगे। तो आवर्तकाल जो होता है वो भी पृथ्वी तल से ऊंचाई के ऊपर डिपेंड करता है। तो चाहे कक्षीय वेग हो, चाहे आवर्तकाल हो या मेरा परिक्रमण काल हो, सारे के सारे डिपेंड करते हैं कि पृथ्वी की सतह से वो कितनी ऊंचाई पर है, है ना। चलिए अब बात करते हैं, वी स्क्वायर इतना आ गया, तो देखो इसको इस तरह से भी लिखा जाता है, V square is equal to G M upon R plus H.
We square, अगर मैं यहाँ से we square निकालूंगी तो कितना आएगा, देखो यही फॉर्मूला यूज किया है जो ये वाला था, यहाँ से इस आर की जगह वैल्यू पुट कर दो आर प्लस एच, तो ये आ जाएगा V square is equal to G M upon R plus H का होल स्क्वायर। अब अगर मैं यहाँ से टी स्क्वायर निकालूँ तो यहाँ से अगर आप लोग v की ये वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे इस वाले फॉर्मूले में, अगर आप v की v जो आएगा ना यहाँ पे v की ये वाली वैल्यू पुट करेंगे तो आप यहाँ तक पहुंच जाएंगे T square is equal to K R plus H का होल क्यूब, जहाँ के क्या है फोर पाई स्क्वायर बटे जी एम। अब बताओ ये बिल्कुल कुछ ऐसा नहीं लग रहा T square proportional to small R cube, कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है क्या? हाँ, केपलर सर का थर्ड नियम, केपलर जो केपलर जो थे उनका थर्ड लॉ यही तो था, T square proportional to R cube, वो हमने यहाँ से भी निकाल लिया, निकला नहीं निकला? तो केपलर का आवर्तकाल का नियम है जिसका अनुप्रयोग पृथ्वी के परितः उपग्रह की गति के लिए किया जाता है। तो ये क्या है, केपलर सर का थर्ड लॉ ही तो है भाई, के तो कांस्टेंट हो गया क्योंकि ये सारी की सारी वैल्यू कांस्टेंट है। आर प्लस एच को स्मॉल are के फॉर्म में लिखा तो स्मॉल आर क्यूब यानी कि T square proportional to small R cube. ये है मेरे केपलर सर का थर्ड नियम जिसे हम आवर्तकाल का नियम भी कहते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं उपग्रह की ऊर्जा की कि इसकी एनर्जी कितनी होगी। अब देखो जब उपग्रह ग्रह के चारों ओर घूमता है तो डेफिनेट सी बात है कि इसमें स्थितिज ऊर्जा भी होगी और इसकी गतिज ऊर्जा भी होगी, होगी ना। अगर मान लो कि मेरे ग्रह का द्रव्यमान है स्मॉल एम, यही मान के चल रहे हैं, तो बताओ इसकी गतिज ऊर्जा कितनी होगी, हाफ एम वी स्क्वायर। मान लो इसकी वेलोसिटी है वी, द्रव्यमान है एम, तो कितनी हो गई half M V square. V कितना होता है under root G M upon R, हमने अभी अभी निकाला है, निकाला है ना। यहाँ पर वैल्यू पुट कर दो तो काइनेटिक एनर्जी कितनी आ गई G M M upon two R. कुछ नहीं किया, ये काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है। उपग्रह की वेलोसिटी हमने अभी अभी निकाली है under root G M upon small R, ये वैल्यू उठाइए और यहाँ पुट कर दीजिए, इसको सॉल्व करेंगे तो आप यहाँ तक पहुंच जाएंगे। एक स्टेप बीच में और आएगी जो आप लोग खुद करेंगे, इतनी आएगी G M M upon two R. उपग्रह की गतिज ऊर्जा इतनी आ चुकी है, उपग्रह की स्थितिज ऊर्जा हम ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हैं, कितनी होती है minus G M M upon small R होती है ना। बस जब आपके पास में काइनेटिक है पोटेंशियल है तो दोनों को ऐड कर दो, दोनों को ऐड करोगे तो मिलेगी कुल ऊर्जा। कुल ऊर्जा मिली G M M upon two R minus G M M upon R. ये माइनस क्यों आया क्योंकि ये माइनस में थी, जब इसमें से इसको आप घटाओगे तो ये कितनी आएगी minus G M M upon two R, कितनी आएगी minus G M M upon two R. तो ये आ गई इसकी कुल ऊर्जा जो इतनी होती है। ओके बच्चों, घटाना ही तो है, ये फुल है ये हाफ है उसका तो बचेगा हाफ ही, लेकिन नेगेटिव में। ओके, तो ये आ गई माइनस जी एम एम, क्योंकि ये नेगेटिव वाला पार्ट बड़ा है ना, इसलिए आप तो सिंपल एलसीएम लेके कर लेना, आसानी से हो जाएगा। ओके, तो ये आ गई नेगेटिव। अब देखो ये नेगेटिव आई, इसका मतलब ये है, इस नेगेटिव का मतलब ये है कि हमारा जो उपग्रह है वो बद्ध अवस्था में है। ओके, तो यहाँ कुल ऊर्जा ऋणात्मक है, जिसका अभिप्राय है कि उपग्रह ग्रह के साथ बद्ध निकाय पर है, मतलब ये बद्ध अवस्था में बंधा हुआ है। अगर आपने इतनी एनर्जी इसको बाहर से दे दी ना तो ये इसको छोड़ के चला जाएगा, मतलब ये इस यहाँ से मुक्त हो जाएगा। तो इसे मुक्त करने के लिए आपको बाहरी ऊर्जा की आवश्यकता होगी, क्योंकि ये बद्ध है, नेगेटिव साइन आया है, इसका मतलब है कि ये इससे बंधा हुआ है, हम इसको मुक्त नहीं कर सकते। अगर हमें मुक्त करना है तो हमें इतनी एनर्जी इसको देनी पड़ेगी बाहर से, तभी यह उपग्रह ग्रह से मुक्त हो पाएगा। चलिए, अब ये तो हमने पढ़ लिया हमारे उपग्रह के बारे में कि हमने उपग्रह का कक्षीय वेग पढ़ लिया, कक्षीय वेग पढ़ लिया, उसका परिक्रमण काल पढ़ लिया, उसकी कुल ऊर्जा भी पढ़ ली। सारे फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए, यहाँ से डायरेक्टली न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं। अगर आप लोग मेरे साथ साथ बुक के न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं तो आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ से न्यूमेरिकल बहुत ईजी होते हैं, बस फॉर्मूले आपको अच्छे से पता होने चाहिए। अब बात करते हैं भू उपग्रह, भू स्थिति भू उपग्रह। भू उपग्रह होते क्या है? देखो, भू उपग्रह वे उपग्रह होते हैं या वह पिंड होते हैं जो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। भू उपग्रह वे पिंड होते हैं जो पृथ्वी के परितः, परितः का मतलब होता है चारों ओर परिक्रमण करते हैं, और इनकी जो गतियां होती है ना ग्रहों की सूर्य के परितः गतियों के समान होती है। जैसे सूर्य के चारों ओर ग्रह चक्कर लगाते हैं ना, वैसे ही पृथ्वी के चारों ओर जो ये हमारे भू उपग्रह चक्कर लगाते हैं, इनकी जो गतियां होती है वो समान ही होती है। ओके, अतः केपलर के जो नियम है वो इनके ऊपर भी लागू होंगे। भाई केपलर ने तो सूर्य और ग्रह के बारे में बताए थे ना अपने सारे नियम, लेकिन हमने देखा कि उपग्रह जो होते हैं उनकी जो गतियां होती है वो इसी तरह से समान होती है ग्रह और सूर्य की तरह, इसलिए केपलर के जितने भी नियम हैं वो सारे के सारे भू उपग्रह पर भी लागू होते हैं। विशेष बात यह है कि इन उपग्रहों की पृथ्वी के परितः कक्षाएं वृत्ताकार या दीर्घ वृत्ताकार होती है। वही कि ये पृथ्वी के परितः वृत्ताकार या फिर दीर्घ वृत्ताकार कक्षाओं में ही ये चक्कर लगाते रहते हैं। पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह मैंने आपको बताया कौन सा है, चंद्रमा है, जिसकी लगभग वृत्ताकार कक्षा है। और ये इसकी कक्षा कैसी है चंद्रमा की, लगभग वृत्ताकार है, मतलब कंप्लीटली वृत्ताकार नहीं है, लगभग वृत्ताकार जैसी ही है। और इसका परिक्रमण काल कितना होता है, twenty seven point three, twenty seven point तीन दिन। इसका परिक्रमण काल कितना होता है, 27.3 दिन होता है चंद्रमा का। देखो ये वैल्यूज आप लोग ध्यान रखना, एग्जाम में पूछ लेते हैं बहुत बार ऑब्जेक्टिव में, क्योंकि ये सब स्टैंडर्ड चीजें हैं। ये सब क्या है, स्टैंडर्ड चीजें हैं। पृथ्वी के लिए इतना, चंद्रमा के लिए इतना, गुरुत्वीय त्वरण कितना। तो देखो आप लोगों को याद हो तो गुरुत्वीय त्वरण के बारे में मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में भी समझाया था, जब हम लोगों ने वहां पर गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में जाना था ना, चार बल पढ़े थे, वहां भी मैंने आपको नोट डाल के एक पॉइंट लिखवाया था कि पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण, चंद्रमा पर गुरुत्वीय जो त्वरण होता है वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का 1/6 भाग होता है। तो ये सब चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी चाहिए। इसी तरह से चंद्रमा का परिक्रमण काल इतना होता है 27.3 दिन, जो चंद्रमा को अपनी अक्ष के परितः घूर्णन काल के लगभग समान ही होता है।
तो उन भू उपग्रह के लिए जो पृथ्वी के अति निकट होते हैं, एच के मान को पृथ्वी की त्रिज्या आर की तुलना में नगण्य मानने पर, मतलब ये वो ये कहना चाह रहा है कि जैसे ये तो मेरी है पृथ्वी और इसके चारों ओर वृत्ताकार या दीर्घ वृत्ताकार में स्थित है कोई भू उपग्रह। अब ये भू उपग्रह इस पृथ्वी की सतह के बहुत निकट है, बहुत निकट है, तो बताओ ये जो एच है वो इसकी रेडियस की तुलना में बहुत कम होगी नहीं होगी, यानी कि आर जो होगा वो ज़्यादा होगा और एच कम होगा उस कंडीशन में। हम यही तो कंडीशन लेके चल रहे हैं कि हमारा भू उपग्रह पृथ्वी के अति, अति निकट है, तो उस कंडीशन में एच का मान इस आर की तुलना में पृथ्वी की त्रिज्या की तुलना में बहुत कम होगा, होगा ना। तो उसके लिए अगर हम टी नॉट निकालें तो हमारे जो लास्ट वाले फॉर्मूला है उसमें आप एच को नगण्य मान के करना, आप पहुंच जाओगे यहाँ तक। कितना आएगा, two pi under root R upon small G, इतना आएगा। जो हमने टी वाला फॉर्मूला अभी अभी निकाला है उसमें आप एच को आर की तुलना में नगण्य मानना और करके देखना, वो आएगा इतना। और अगर आप इसमें आर और जी की वैल्यू, क्योंकि पृथ्वी के लिए तो जी और आर फिक्स है, जब आप सारी वैल्यू रखोगे तो ये निकलता है कितना, 85 मिनट। तो ये किसके लिए निकला, उन भू उपग्रह का परिक्रमण काल है जो पृथ्वी की सतह के बहुत निकट है, यानी कि पृथ्वी की त्रिज्या की तुलना में इनकी ये जो ऊंचाई है वो बहुत कम है। उनके लिए परिक्रमण काल कितना निकलता है, जब आप इसको सॉल्व करते हो तो ये निकलता है लगभग 85 मिनट। तो आपको भू उपग्रह समझ में आए। चलिए अब हम बात करते हैं तुल्यकाली या ध्रुवीय उपग्रह की। अब देखो तुल्यकाली और ध्रुवीय उपग्रह होते क्या है, वे उपग्रह जिनके लिए टी का मान, अगर हमारा जो परिक्रमण काल है ना वो 24 घंटे हो जाए, कितना हो जाए, टी की वैल्यू हमारी कितनी हो जानी चाहिए, 24 आवर, यानी कि 24 घंटे। तो वे उपग्रह जिनके लिए टी का मान 24 घंटे हो जाता है, यहाँ लिख लेना आप लोग, तो यदि वृत्ताकार कक्षा पृथ्वी के विषुवत वृत्त के तल में और उनकी जो वृत्ताकार कक्षा है, पृथ्वी का जो विषुवत तल होता है ना, ये आप लोगों ने पढ़ा होगा ना, भूगोल में पढ़ते होंगे विषुवत तल वगैरह ये सब, अक्षांतर देशांतर ये सब। तो अगर इनकी वृत्ताकार कक्षा कहाँ हो, पृथ्वी के विषुवत तल में, और इनके लिए टी का मान कितना हो, 24 आवर्स, तो इस प्रकार के उपग्रह जिसका आवर्तकाल पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूर्णन करने के, पृथ्वी का भी आवर्तकाल कितना होता है, 24 घंटे होता है ना। पृथ्वी का आवर्तकाल आपको पता है अच्छे से एक दिन होता है, यानी कि 24 घंटे होता है। और अगर ऐसे उपग्रह हमें मिल जाए जिनका आवर्तकाल भी 24 घंटे हो और जो पृथ्वी के विषुवत तल में स्थित हो, तो उन्हें ही हम कहते हैं ध्रुवीय, सॉरी हम उन्हें हम क्या कहते हैं बच्चों, तुल्यकाली उपग्रह। क्या कहते हैं, तुल्यकाली उपग्रह कहते हैं। तो वे उपग्रह जिनका आवर्तकाल पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूर्णन करने वाले आवर्तकाल के समान हो, अर्थात 24 ओवर हो, तथा पृथ्वी के किसी बिंदु से देखने पर वो स्थिर दिखे, क्योंकि दोनों का आवर्तकाल समान है, तो आप पृथ्वी के कहीं से भी उसको देखोगे तो वो आपको स्थिर ही तो दिखेगा ना, क्योंकि दोनों एक साथ घूम रहे हैं, तो एक तरह से तो हमें स्थिर ही दिखाई देगा ना वो। तो उनके लिए टी का मान 24 घंटे होता है, और इनके लिए अगर हमें स्मॉल are निकालें ना कि ये पृथ्वी के तल से कितनी दूरी पर है, ये वाला स्मॉल are केंद्र से यहाँ पर, ये स्मॉल are निकाले तो ये इनके लिए आता है छत्तीस हजार किलोमीटर। कितना आता है? छत्तीस हजार किलोमीटर, जो पृथ्वी की त्रिज्या से बहुत अधिक है। यानी कि अब की बार यहाँ पर ये आर ज्यादा हो गया और ये हमारा पृथ्वी की जो त्रिज्या है वो हमारी कम हो गई। तो वे उपग्रह जो पृथ्वी के विषुवत तल में होते हैं तथा पृथ्वी के परितः वृत्तीय कक्षा में टी बराबर 24 ओवर्स के आवर्तकाल से परिक्रमण करते हैं, तुल्यकाली उपग्रह कहलाते हैं। तुल्यकाली मतलब समान, समान कैसे कि इनका आवर्तकाल पृथ्वी के आवर्तकाल के समान होता है। ये पृथ्वी के विषुवत तल में, पृथ्वी का जो विषुवत तल होता है उसमें ये स्थित होते हैं। और, और क्या, इसके अलावा ये पृथ्वी के किसी भी बिंदु से देखने पर हमें स्थिर प्रतीत होते हैं, उन्हें ही हम कहते हैं हमारे तुल्यकाली उपग्रह। आया आपको समझ में? चलिए अब देखो, उपग्रह की एक श्रेणी और होती है जिन्हें हम कहते हैं ध्रुवीय उपग्रह। ध्रुवीय उपग्रह क्या होते हैं? इनके लिए जो एच होती है ना वो इतनी होती है, 500 से लेके 800 किलोमीटर। अगर तुल्यकाली की बात करूं तो इनके लिए तो आर प्लस एच इतना होता है, इतना होता है। लेकिन तुल्यकाल जो ध्रुवीय उपग्रह होते हैं उनके लिए एच का मान होता है 500 से 800 किलोमीटर होता है। तो ये उपग्रह कहलाते हैं हमारे ध्रुवीय उपग्रह। परंतु ये पृथ्वी के ध्रुवों के परितः उत्तर दक्षिण दिशा में गमन करते हैं और जो ध्रुवीय उपग्रह होते हैं ये सिर्फ और सिर्फ उत्तर और दक्षिण दिशा में ही गमन करते हैं। जबकि पृथ्वी तो अपने अक्ष के सापेक्ष पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करती है, ये आप जानते हो, पढ़ा है ना, ये सब चीजें भूगोल की चीजें हैं। ये सिर्फ आपको यहाँ नॉलेज के लिए बताई गई है कि तुल्यकाली क्या हुए, ध्रुवीय क्या हुए, इनके अलग-अलग कंडीशंस है जिनके आधार पर इनको नाम दे दिए गए। तो इन उपग्रहों का जो आवर्तकाल होता है वो 100 मिनट पाया जाता है। हमारे जो ध्रुवीय उपग्रह है उनका आवर्तकाल कितना होता है? 100 मिनट होता है। अतः ये किसी भी अक्षांश से दिन में कई बार गुजरते हैं, गुजरेंगे ना 100 मिनट तो कितना सा होता है, ठीक है। जबकि हमारे जो तुल्यकाली उपग्रह उनका आवर्तकाल कितना होता है? 24 ओवर्स। तो आपको तो बस ये स्टैंडर्ड वैल्यूज पता होनी चाहिए, ये डायरेक्टली पूछी जाती है। बताइए ध्रुवीय उपग्रह का आवर्तकाल लगभग 100 मिनट, तुल्यकाली उपग्रह का आवर्तकाल 24 घंटे। ओके, भू उपग्रह का 85 के आसपास निकला था ना हमारे, जो पृथ्वी से ऊंचाई से निकट थे, अभी अभी हमने निकाला था ना ये, ये वाली कंडीशन। तो इस तरह से, तो इस तरह से आपसे ये चीजें पूछी जा सकती है, तो आपको ये स्टैंडर्ड चीजें पता होनी चाहिए। ओके बच्चों, चलिए अब हम पढ़ते हैं एक लास्ट टॉपिक हमारे इस चैप्टर का, इसके बाद हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम करेंगे इसका न्यूमेरिकल पोर्शन। अब हम पढ़ेंगे भारहीनता यानी कि वेटलेस। आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा कि आप लोग अपने आप को वेटलेस महसूस करते हो, करते होंगे ना, जब ऊपर से नीचे कूदते हो तो वेटलेस सा फील होता है, आखिर ऐसा क्यों? तो देखो इसके पीछे रीजन है। किसी वस्तु के भार का आभास, भार, अगर हमें किसी वस्तु का भार का आभास हो रहा है ना, तो उसका रीजन होता है उस पर लगने वाला प्रतिक्रिया बल। प्रतिक्रिया जो बल होता है उसी की वजह से हमें, हमें भार का आभास होता है। अगर अब प्रतिक्रिया बल का मान जीरो हो जाए तो उस कंडीशन में हमें वेटलेस यानी कि भारहीनता फील होती है।
तो किसी वस्तु के भार का आभास उस पर लगने वाले प्रतिक्रिया बल के कारण होता है, बल के कारण होता है। यदि प्रतिक्रिया बल जीरो हो जाए तो हमें भारहीनता की दिशा प्राप्त या भारहीनता की कंडीशन प्राप्त होती है। जैसे कोई व्यक्ति स्वतंत्र रूप से नीचे कूदता है, फ्रीली वो कूदा, तो उस वक्त उसको कोई भी भार फील नहीं होता है, वो वेटलेस फील करता है। वो क्यों? क्योंकि उस वक्त प्रतिक्रिया बल का मान कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो कोई व्यक्ति स्वतंत्र रूप से नीचे कूदता है तो व्यक्ति पर किसी अन्य वस्तु द्वारा प्रतिक्रिया बल आरोपित नहीं होता है, इसीलिए उस पर भारहीनता का अनुभव होता है। अब हम कृत्रिम उपग्रह में हम भारहीनता, कृत्रिम जो उपग्रह उनके लिए हम भारहीनता के बारे में जानना चाह रहे हैं कि आखिर ये वेटलेस किस तरह से हुई, ये हम जानना चाह रहे हैं। तो अगर आपको वेटलेस करना है, it means आपको प्रतिक्रिया बल को जीरो बनाना है। कुल मिला के बात इतनी सी तो है, जब प्रतिक्रिया बल ही नहीं तो हमें कोई भार फील ही नहीं होगा और भारहीनता होगी। चलिए हम करते हैं। माने कि कोई उपग्रह है जो पृथ्वी के चारों ओर आर त्रिज्या के कक्षा में घूम रहा है, बिल्कुल वही जो चीज हम अब तक करते आ रहे हैं। ये दूरी है आर, ये मेरा उपग्रह है, ये मेरी पृथ्वी है। पृथ्वी का द्रव्यमान हम मान लेते हैं कैपिटल एम। उपग्रह को अब आपको अच्छे से पता है कि इसके चारों ओर वृत्ताकार कक्षा में घूम रहा है, तो यहाँ एक अभिकेंद्रीय बल भी होगा, गुरुत्वाकर्षण बल भी होगा, और हमने मान लिया कि यहाँ पर एक प्रतिक्रियात्मक बल भी लग रहा है। तो देखो अब इसको जो अभिकेंद्रीय बल है वो मिलेगा कहाँ से? यहाँ अभिकेंद्रीय बल इसको मिलेगा इसके गुरुत्वाकर्षण बल से, और किससे? और मिलेगा गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा इसको प्राप्त होता है। गुरुत्वाकर्षण बल जो है वो इसको अभिकेंद्रीय बल प्रदान करता है, जिसकी की वजह से तो ये वृत्तीय कक्षा में घूम रहा है, घूम रहा है ना। माना कि उपग्रह के अंदर एम द्रव्यमान की वस्तु उपग्रह की सतह पर रखी है, मतलब ये उपग्रह है, इसमें कोई भी एक एम द्रव्यमान की कोई वस्तु है जो इसकी सतह पर है, उपग्रह की सतह के ऊपर रखी हुई है। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल कितना होता है आपको अच्छे से पता है, G M M upon R square, और इसकी डायरेक्शन क्या होती है, केंद्र की ओर, क्योंकि ग्रेविटेशन जो फोर्स होता है वो सेंट्रल होता है, तो इसकी डायरेक्शन हमेशा केंद्र की ओर होगी। चलिए अब बात करते हैं उपग्रह के तल की प्रतिक्रिया। उपग्रह का जो तल है, उपग्रह का जो भी तल होगा जिसमें वो है, उसमें जो भी प्रतिक्रिया बल लग रहा है उसको मैंने कह दिया आर, और इस आर की दिशा क्या होगी, बाहर की ओर। और इन दोनों को बैलेंस कौन करेगा, अभिकेंद्रीय बल। इन दोनों को इन दोनों बलों को बैलेंस हमारा कौन करेगा, अभिकेंद्रीय बल। तो वस्तु पर परिणामी बल बताओ कितना हो गया, परिणामी बल हो गया, ये तो लग रहा है केंद्र की ओर और ये लग रहा है केंद्र से बाहर की ओर, एक अंदर है एक बाहर है, तो परिणामी क्या होगा, माइनस करेंगे तभी तो, तो G M M upon R square minus capital R. ये कैपिटल आर यहाँ पे त्रिज्या नहीं है, ये कैपिटल आर है प्रतिक्रियात्मक बल जिसको हमने माना है।
अब यही परिणामी जो बल है वो वस्तु को अभिकेंद्रीय बल प्रदान करेगा, तभी तो वो घूम पा रहा है ना। तो इसको बराबर कर दीजिए आप M V square upon R के। अभी अभी हमने वी की वैल्यू निकाली है, वी की वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दीजिए। वी कितना है, under root G M upon small R निकाला है ना हमने। बस जब आपने वी की वैल्यू को पुट करी तो ये टर्म आ गई इतनी। देखो ये दोनों टर्म समान हो गई, तो बताओ आर बराबर कितना आ गया, जीरो। यानी कि आपका प्रतिक्रियात्मक बल यहाँ पर जीरो हो गया। यहाँ कोई प्रतिक्रियात्मक बल काम नहीं कर रहा है। जब प्रतिक्रियात्मक बल काम ही नहीं कर रहा है तो बताओ आपको भार महसूस होगा क्या? नहीं ना। तो हमें भारहीनता फील होती है। तो उपग्रह की सतह पर वस्तु पर कोई प्रतिक्रियात्मक बल नहीं होता है कि उपग्रह की जो सतह होती है उस पर कोई भी अगर एम द्रव्यमान की वस्तु रखी है तो इसके ऊपर कोई प्रतिक्रियात्मक बल काम नहीं करता है, जिसकी वजह से वस्तु भारहीन प्रतीत होती है। तो ये था हमारा भारहीनता। तो इसी के साथ ही हमारा जो एट्थ चैप्टर है उसका थ्योरेटिकल जो पार्ट है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम करेंगे इसके न्यूमेरिकल पोर्शन को। मुझे उम्मीद है आप लोगों ने न्यूमेरिकल्स निकालना शुरू कर दिया होगा और आप लोग टाइम टू टाइम न्यूमेरिकल निकालते रहिए, क्योंकि आप ये सोचें कि पूरे चैप्टर के न्यूमेरिकल हम एक साथ निकालेंगे तो वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो जैसे जैसे टॉपिक कंप्लीट हो जाए आप वैसे वैसे पहले सॉल्व करिए, फिर अनसॉल्व को ट्राई करिए। ओके बच्चों, तो बने रहिएगा मेरे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.